राम-राम किसान भाइयों, ये हमारे कटिंग द्वारा यानी जो गुटी विधि द्वारा तैयार किए हुए अमरूद के पौधे हैं और इनको हमने पोट में लगाया हुआ है। हमने यहाँ पर पॉली बैग यानी पॉलीथीन में इनको लगाया हुआ है और इसमें ग्रोथ देखिए, शानदार ग्रोथ है। इनको हमने गुटी विधि द्वारा लगभग छः महीने पहले तैयार किया था और इसमें जो पतझड़ के बाद इस महीने में जो दोबारा नई पत शाखाएँ निकलती हैं वह देखिए आप किस प्रकार वीडियो के माध्यम से देख पा रहे हो। बहुत ही शानदार ग्रोथ जो अमरूद के पौधे की आप देख पा रहे हो। तो गुटी विधि द्वारा आप जो तैयार पौधा करते हो उसमें बहुत जल्द फल आप प्राप्त कर सकते हैं और इस पौधे को आप गमले में भी लगा सकते हैं। गमले में बहुत शानदार जो अमरूद आएंगे और ढेरों अमरूद आप गमले में ही पा सकते हैं। तो आप वीडियो पर अंत तक बने रहें, हम इसमें बारीकी से आपको जानकारी देंगे कि कौन से आप फर्टिलाइजर्स डालें, किस प्रकार इनकी देखभाल करें। यही जानकारी इस वीडियो के माध्यम से हम आपको देने वाले हैं। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे किस इसी प्रकार की नई नई वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहें। ये देखिए इसमें जो नई शाखाएं हैं, नया फुटाव है, वो भी बहुत तेज़ी से निकल रहा है। इसमें आपको ज़्यादा कुछ देने की आवश्यकता नहीं है। आप जनवरी से फरवरी माह में या अप्रैल में भी सरसों की खली का प्रयोग कर सकते हैं। लगभग 50 से 100 ग्राम की मात्रा आप लें, ज़्यादा मात्रा नहीं लें, अन्यथा आपका पौधा जो सूख सकता है। इसके अलावा आप सड़ी हुई गोबर की खाद लें। सड़ी हुई गोबर की खाद आप 250 ग्राम से आधी किलो की मात्रा लें, इससे ज़्यादा मात्रा बिल्कुल नहीं लें। और गोबर की खाद की जगह आप वर्मी कंपोस्ट का भी यहाँ पर प्रयोग कर सकते हैं। वर्मी कंपोस्ट की मात्रा भी आपको इतनी ही लेनी है। उसके बाद आप जो ये आपका पोट में जो है इसकी नमी बिल्कुल सूख जाए, यानी ऊपर से जो भुरभुरा हो जाए, तो आप इसकी हल्की गुडाई कर लें, यानी किसी चाकू या हल्की छोटी खुरपी की मदद से, जिससे ज़्यादा नीचे आप गुडाई नहीं करें, लगभग 2 से 3 इंच की गुडाई कर लें। उसके बाद आप इसमें दूसरे दिन आप जो भी फर्टिलाइजर्स या उर्वरक डाल रहे हो वो डाल दें और फिर आप इसकी हल्की सिंचाई कर दें। गर्मियों के मौसम में आपको जो पोट में आपने पौधे लगाए हुए हैं उनमें सिंचाई का विशेष महत्व रहता है, तो आप सिंचाई का विशेष ध्यान रखें। दूसरी बात है दीमक, यानी दीमक से बचाव के लिए, फंगस से बचाव के लिए आप यहाँ पर रीजेंट का प्रयोग भी कर सकते हैं, क्योंकि यदि दीमक आपके पौधे में लग गई तो आपका पौधा है जो पूरी तरह सूख जाएगा और जो बढ़िया ग्रोथ हो रही है वह बिल्कुल रुक जाएगी और आपका पौधा मर जाएगा। किसान भाइयों वे दोस्तों, यदि आप गार्डनिंग का शौक़ रखते हो रखते हो और आप छत पे गार्डनिंग करते हो या आपके टेरेस पे गार्डनिंग करते हो तो आप वहां पर भी गुटी विधि द्वारा या जो कटिंग द्वारा तैयार पौधे हैं उनको लगा सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें।